Helo बहनों एवं भाइयों, नमस्ते। Sajjan Food Journey में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पत्ता गोभी। इसे बंद गोभी भी बोलते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक ये देखिए मैंने बंद गोभी लिया हुआ है और ताज़ा फ्रेश है ये। इसके जो है हम ऊपर की पत्तियां दो दो तीन तीन ये निकाल देंगे और अंदर का बनाएंगे। ये पत्तियां थोड़ा सा सूखी होती हैं, मुलायम नहीं होती, कड़ी होती हैं, इसलिए इनको हटा देते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसमें लेयर ये बनी होती है पत्तियों की, एक के ऊपर एक, इसीलिए बंद गोभी इसको बोलते हैं। और पत्ता गोभी, पत्ते जो है इसमें चिपक के रहते हैं एक दूसरे पे, तो इसलिए पत्ता गोभी भी बोलते हैं। ये देखिए इसके ऊपर की पत्तियां जो कड़ी वाली हैं वो हमने हटा दी हैं। अब इसको साथियों काट लेंगे। इसको जो है देखिए इस तरीके से काटेंगे। ये इसका थोड़ा सा पीस निकाल लिया। ये देखिए सारी पत्तियां हैं, बंद गोभी है ये। और ये बीच से इस तरीके से काटेंगे इसको और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। आप चाहें तो इसे बारीक भी काट सकते हैं, लेकिन ये साइज़ ठीक है क्योंकि पकने के बाद सिकुड़ जाते हैं और छोटे हो जाते हैं, इसलिए इतनी बड़ी भी पीस काटेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। वो बहुत अच्छी सब्जी बनती है इसकी और बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है ये सब्जी और स्वादिष्ट भी बहुत होती है। इसमें आलू भी डालते हैं साथियों, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आलू भी इसमें डालूंगा। तो आलू और बंद गोभी का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा होता है। ये दोनों मिलाकर सब्जियां बनती हैं और ये सब्जी बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए इस तरीके से मैंने काट लिया। आप चाहें तो इससे बारीक भी काट लें, मैंने इस साइज़ में काटा है इसको। ये देखिए हमने आलू भी लिए हैं। ये छोटे आलू हमने लिए हैं, सात आलू लिए हैं। ये लाल वाले आलू हैं। लाल वाले आलू इसमें डालते हैं तो बहुत अच्छे लगते हैं, इनका सोंधापन रहता है थोड़ा सा। इसको बनाने के लिए देखो एक प्याज लिया है, दो हरी मिर्च ली है और आठ दस जो है लहसुन की कलियां हमने ले ली। और ये तीनों चीज़ें साथियों ये देखिए इस तरीके से हमने बारीक काट लिया है। मिक्सी में या सिलबट्टे पे भी आप पीस सकते हैं, मिक्सी में पीस लें या चाकू से बारीक काट सकते हैं। उसके बाद साथियों हम गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे और ये सब्जी साथियों बहुत आसानी से बनती है, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, बहुत ही लाजवाब बनती है ये सब्जी। और इसको हम सरसों के तेल में बनाएंगे, मस्टर्ड ऑयल में। ये देखिए हमने मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है कढ़ाई में, तेल गर्म हो गया है। अब इसमें सबसे पहले जो आलू हमने लिए थे, छील लिए थे, इनको बीच से दो पीस किए क्योंकि छोटे थे, इनको हम फ्राई कर लेंगे। एक आलू में दो पीस ही किए हैं और इनको हमने इस तेल में फ्राई कर लिया है। सरसों का तेल है।
ये देखिए, और ये जो तेल बचा हुआ है इसी में साथियों सब्जी बनाएंगे हम। तो जो प्याज, लहसुन और हरी मिर्च काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। चूँकि तेल गर्म था तो इसमें तुरंत हमने डाल दिया ये, और इसको अब गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। इसको इस तरीके से चला चला के अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है और अच्छे से पक गया है प्याज, लहसुन और हरी मिर्च। थोड़ा सा और पका लेंगे। ये देखिए तेल छोड़ दिया सब। अब इसमें साथियों कुछ थोड़े से जो है मसाले भी डालेंगे, सूखे पिसे हुए हम। तो सबसे पहले इसमें साथियों हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी पाउडर जो है वो डालेंगे। ये देखिए आधा चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा हमने हल्दी पाउडर इसमें डाला है। इसके बाद इसमें साथियों कुटा लाल मिर्च हमने आधा चम्मच डाला है और इसमें नमक डाल देंगे स्वादानुसार और इसको पकाएंगे। आप चाहें तो इसमें टमाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगती हो, लेकिन हम ये सब्जी बिल्कुल सादी बनाएंगे, बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डालेंगे, बहुत अच्छी है। अब ये देखिए पत्ता गोभी जो काट करके रखा था उसको इसमें डाल देंगे। बहुत ज़्यादा मसाले साथियों इसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे, नहीं तो ये पत्ता गोभी का स्वाद नहीं आता, मसाले ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए मसाले इसमें नहीं डालने ताकि आलू और ये पत्ता गोभी का स्वाद मिले आपको। और इसमें चूँकि नमक हमने पहले डाल दिया तो देखिए अभी इसको चलाएंगे थोड़ा सा और ये अपने आप सिकुड़ने लगेगा, पानी इसका जलने लगेगा तो ये सिकुड़ जाएगा, कम हो जाएगा। आप इसको ज़्यादा ना समझिए कि बहुत है, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालें क्योंकि ये सब्जी ज़्यादा दिखती है और कम रह जाती है पकने के बाद। ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स करेंगे ताकि हल्दी सब जगह मिक्स हो जाए। इसमें हल्दी और मिर्च नमक जो मिलाया है हमने, ये देखिए इसको बहुत अच्छा कलर आ रहा है साथ में। और ये जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे वो भी इसमें अब डाल देंगे, ये भी इसमें मिला देंगे। ये देखिए, देखिए आलू हमने कम ही डाले हैं और पत्ते ज़्यादा लग रहे हैं। अभी जब सब्जी बनेगी तो आलू पत्ते लगभग बराबर दिखेंगे। अब इसको ढक देंगे, तीन चार मिनट ढक करके पकाएंगे। ये देखिए तीन मिनट हो गए थे, इसको हमने खोल लिया। अब इसको फिर से चला देंगे। इसी तरीके से साथियों दो तीन बार इसको ढक के पकाएंगे, फिर खोल के फिर चला देंगे, फिर ढक देंगे, फिर इसको चलाएंगे और ये सब्जी पक जाएगी।
इसको थोड़ी देर के लिए और ढक देंगे, दो से तीन मिनट बीच बीच में चला के देखते रहेंगे साथियों, ताकि ये देखिए बहुत अच्छी सब्जी बन रही है। अभी और इसको पकाना है थोड़ा सा। ये देखिए पत्ते सारे गल गए हैं, बिल्कुल कम रह गए हैं। अब आलू भी दिखने लगी है, पत्ते भी दिख रहे हैं और बहुत अच्छा कलर दिख रहा है सब्जी का। साथियों इसमें हम आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, पहले हमने नहीं डाला था, अब बाद में डालेंगे तो इसकी खुशबू रहेगी। और ये थोड़ा सा इसमें गरम मसाला डाल देंगे, आधे चम्मच से कम, और इसको मिला देंगे। बस इतने ही मसाले इसमें डाले हैं, बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं। ये देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है साथियों, लाजवाब, बहुत अच्छी लग रही है सब्जी। देखिए कितना अच्छा कलर इसका दिख रहा है और ये बिल्कुल पक करके तैयार है। देखिए आलू काट के चेक कर रहे हैं इसको कलछल से, और ये आलू पक गई है, बहुत अच्छी आलू पक गई हैं। बंद गोभी भी बढ़िया पक गई है। साथियों इसको ढक करके पाँच मिनट के रख देंगे, थोड़ा सा सजाने देंगे, सजा जाएगी। उसके बाद में इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और ये सब्जी बिल्कुल बन करके बढ़िया तैयार है, रेडी है। सूखी सब्जी है ये साथियों। इसको आप जो है पराठे के साथ, पूड़ी के साथ और चावल के साथ तो बहुत अच्छी लगती है। आपको जिसके साथ पसंद हो इस तरीके से बनाएं और खाएं। तो ये देखिए साथियों सब्जी बन करके तैयार है। अगर मेरा बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और यदि चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।